शिवरात्री महापर्व आठ मार्च को है भगवान शिव की उपासना में जितना कुछ कर दिया जाए कम ही है सनात्र धर में व्रत्रजय महादेव ही एक मात्र ऐसे देवता है जिन्हों देवों के देव कहा गया है देवों के देव महादेव महादेव की प्रसंटा समस्त्र सुखों की खान है छण मातर में प्रसंद होने वाली भगवान भुलेनात अगर हम उनकी उपासना अपने किसी अभीज की सिद्री के लिए कर रहे हैं उस समें हमें विधी और विधान का पालन अनिवार है जिस आशन पर आप बैठें ध्यान रहें उस आशन का रंग काला नहोग गंदा नहोग कहीं से कटा फटा नहोग लाल रंग का आशन या सफेद रंग का उनी आशन प्रयोग करें आशन लगाने की बात के ध्यान है कि पैर से आशन को नखिसकाए जाए जिसे आप कहीं खड़ें आपने पाय से खिसका लिया ऐसा करने से धन प्राप्ती का अगर कोई पाय आप कर रहे हैं तो वो तो कभी सफल नहीं होगा और अगर आप धनवान हैं तो इससे लक्ष्मी रुष्ट होती हैं इसलिए आसन का संबान करें तक पस्चाथ आसन को बैठें जिस पात्र में जल ने आजमनी जल उस पात्र में पैर आपका भूल करके भी न लगे अगर पैर लग गया तो उस पात्र को दुबारा साथ करके उसमें स्वच्छ जल रखके फिर पूजा का आसन ग्रहन करें जब करते समय किसी से वारता लाप न करें मुबाइल इत्याद यंत्रों से दूरी बना के रखें और अपने मंत्र पर ही अपना ध्यान के अंधित करें थोड़े से विधान का पौलन कर आप अपने मनोर्थों की सिद्धी प्राप्त कर सकते हैं जैसे आदा हो